नमस्कार, मैं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N1Live पर। नजर डालते हरियाणा की मुख्य खबरों पर। हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी ने सभी 10 लोकसभा सीटों पर अपने कैंडिडेट्स का कर दिया ऐलान। इनमें 10 में से 6 उम्मीदवारों का कांग्रेस से है बैकग्राउंड। इनमें से नवीन जिंदल और रणजीत चौटाला को तो पार्टी ज्वाइन करने के घंटे भर में ही दे दी गई टिकट। भाजपा ने कांग्रेस बैकग्राउंड वाले जिन छह नेताओं पर जताया भरोसा, उनमें नवीन जिंदल का है सबसे चौंकाने वाला नाम। हरियाणा में बीजेपी को अपनों से ज्यादा कांग्रेसियों पर है भरोसा। हरियाणा के रानिया से निर्दलीय विधायक और नायब सैनी सरकार के ऊर्जा और जेल मंत्री रणजीत चौटाला पर लागू होगा दल बदल कानून। भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता लेने के बाद उन्हें अब सैनी कैबिनेट और विधानसभा सदस्यता से भी देना होगा इस्तीफा। हालांकि अभी तक उन्होंने हरियाणा विधानसभा स्पीकर ज्ञानचंद गुप्ता को नहीं सौंपा है अपना इस्तीफा। हरियाणा की सभी 10 लोकसभा सीटों पर बीजेपी अपने उम्मीदवारों का कर चुकी है ऐलान। पार्टी ने अपने चार सांसदों को दोबारा मैदान में है उतारा, वहीं कुछ बड़े नेताओं के काट दिए टिकट। इस बार 10 में से 5 सीटों पर बदल दिए गए चेहरे। पार्टी के रणनीतिकारों ने हर सीट के लिए अलग अलग स्ट्रेटजी बनाकर उसी हिसाब से उम्मीदवार किए फाइनल। रूस में फंसे करनाल और पंजाब के साथ भारतीय युवाओं की घर वापसी की नहीं बन पा रही आस। युवाओं के परिजन सरकार की ओर लगाए बैठे हैं टकटकी, कब उनके बच्चों की होगी वतन वापसी, लेकिन अभी तक दूर दूर तक कुछ भी नहीं मिल पा रहा है अपडेट। हालांकि परिजनों की माने तो एम्बेसी में कागजात पूरे किए जाने की प्रक्रिया चलने की सामने आ रही है बात। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी पर तंज कसते हुए दिया बयान कि जैसे कर्म किए हैं वैसे ही भुगतने होंगे फल। पहले अरविंद केजरीवाल ही कहा करते थे कि सरकारी एजेंसियां नहीं करती हैं कुछ काम, उन्हीं की बातों पर एजेंसियां फूल चढ़ाने का कर रही हैं काम और जो आ रहा है सामने उस पर कर रही हैं कार्रवाई। हरियाणा के पूर्व गृह मंत्री एवं वरिष्ठ भाजपा नेता अनिल विज ने दिया बयान कि मुझे नहीं थी यह जानकारी कि आज बदलना है मुख्यमंत्री। मनोहर लाल का है यह सारा खेल, तो उन्हें ही होगी इसकी जानकारी। वरिष्ठ मंत्री होने के बाद भी मुझे नहीं थी इसकी जानकारी, इस बात का मुझे है दुख। हरियाणा के सोनीपत में गैंगस्टर काला जठेड़ी के गांव में एक युवक की निर्ममता से कर दी गई हत्या। सूचना के बाद मौके पर पहुंचे परिजन तो खून से लथपथ हालत में गली में पड़ा मिला युवक का शव। तीन चार दिन पहले विवाद में युवकों को थप्पड़ मार देना बताया गया हत्या का कारण। रोहतक के रेलवे रोड पर मंगलवार को तड़के तोड़ दिए गए दुकान, साथ ही एक घर के आगे दीवार खड़ी करके बंद कर दिया गया रास्ता। आरोप है कि कोर्ट से स्टे के बावजूद अंजाम दी गई है कार्रवाई। सूचना पाकर पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा रेलवे रोड पर पहुंचे और आईजी के के राव को की कॉल। रोहतक के नए बस स्टैंड के सामने हुड्डा सिटी पार्क पर लगा स्वतंत्रता सेनानी पंडित श्रीराम शर्मा का रात के अंधेरे में असामाजिक तत्वों ने उखाड़ दिया बोर्ड। घटना से समाज के अंदर है रोष। पंडित श्रीराम शर्मा विचार मंच ने ऐसे लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की की है मांग, जो समाज के माहौल को करना चाहते हैं खराब। हरियाणा में आज रात से बदल जाएगा मौसम। एक पश्चिमी विक्षोभ के आंशिक प्रभाव से ज्यादातर क्षेत्रों में बादलवाई और कुछ एक स्थानों पर छिटपुट बूंदाबांदी होने की है संभावना, जिससे दिन के तापमान में हल्की कमी रहने लेकिन रात के तापमान में हल्की बढ़ोतरी होने की है संभावना। इसी दौरान बीच बीच में हवाएं चलने की भी है संभावना। इससे लोगों को एक बार फिर ठंड का होगा एहसास। तो ये थी हरियाणा की अब तक की मुख्य खबरें। ऐसी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए N1Live.